जानाया तरो कि यह सब कुछ जो है एक बीजेपी का सोचा संद्रा का साजिश है और आप लोग सब लोग जानाव हैं एह ते डेड़ साल से यह साजिश जो है चल रहा है और साजिश रचने में यह लोग क्या क्या करेंगे मुख्यमंत्री जी और हम लोग अच्छी तरिक्के स जानते और कौन-कौन लोग हैं इसमें भी हम लोग अच्छे से मुख्यमंत्री जी हम लोग पैचानते हैं लालू जी के साथ है और नितीजी के साथ है और कुछ लोग जो बियान वीड़ जो लेता जो चर्चित आजकल हो रखें उसके साथ जनता थोरी नहीं देख रहे हैं बिहार के उपमुख्यमंत्री तेस्वी आदव ने यह साफ साफ कह दिया है कि अभी EDCBI के लोग भी हमारे घर पे आएंगे देखिए इन दिनों राम चरीतर माना स्कुलेकर के विवाद बढ़ता जा रहा था बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेशर चंदर्श आधव अब तेस्वी आदव ने भी शारों इशारों में उपेंद कुछवाहा को भी खूब सुनाया है देखे नितिश कुमार और तेस्वी आदव को सब कुछ मालूम है महागड़ बन्दन के नेता कौन है नितिश कुमार और लालो यादव उन्हें सब पता है सब जानते है बीजेपी क्या खेल खेल रही है और अब तो तेस्वी आदम यह भी जानते हैं कि उनके घर पर एडी और सीबिया की छपे मारी होगी कैसे उन्हें बदनाम किया जाएगा यह सभी एजंडा बीजेपी का है साजिष है और आप लोग सब लोग जाना यह साल से साजिश चल रहा है पहले यह लोग बात करते थे जिए फिर बात करते थे और बात माइंड सेट के जो लोग हैं यह इस तरह का साजिश कर रहे हैं लोग तो हम लोग नितीज जी महागडबंदन जब से बना है तब से जो हम लोगों को देश जो है महागडबंदन सरकार लगतार नौकरी और जाती जिन घंडा जो हम लोगों को कमिट्मेंट था उस दिशा में लौक दब काम कर रहे हैं तो फिर से यह लोग जो है शाजिश रच रहे है और साजिश रचने में यह लोग क्या-क्या करें यह मुख्यमंत्री जी और हम लो अच्छी तरीके से जानते हैं और कौन-कौन लोग हैं इसमें भी हम लोग अच्छे से मुख्यमंत्री जी हम लोग पैचानते हैं आप देखिएगा कि महागडबंधन के दो शीर्ष नेता है आदंडे लालू परशाद जी आदंडे नितीश कुमार जी और शीर्ष नेते तो हम लोग सब लोग मिलकर के महागडबंधन हम लोगों न जान रहे हैं कि बिहार की जनता माने लालू जी के साथ है और नितीशी के साथ है और कुछ लोग जो बियान वीड़ जो नेता जो चर्चित आजकल हो रखे हैं उसके साथ जनता थोरी ना है जनता जो है वो केवल लालू जी और नितीशी के साथ है और आपको हम बता दे रा 2 लोगं और इनकी शाजिशों का हम सब लोगों को पता है कि बाजपा जो यह क्या करेगी अब जाती जिन्गन्ना के बाद एक अजेंडा जो है बीजेपी माइंडशेट की जो मीडिया है पकड़ी हुई है भई पकड़ी हुई है हम मानते हैं कि ठीक है तेश का सबसे पवित्र आप किताब कह लिजिए ग्रंद कह लिजिए देश किसे चलता है कि मेरा माणना है कि देश का जो सबसे पवित्र किताब है और देश जो है रमधान से चलता है और इस संवgenes में सब को आजादी है कि भाई अपनी बात वह रख सके लेकिन सबढिंदान यह भी बताता है कि यहां हर धर्म का मान और सम मानikा है किया जाना चाहिए है हम लोग घर्ड धर्म करें मान उसमान करते हैं कोई किसी को कone confusion होने वाली बात नहीं क्या कहता है नहीं कहता है हम लोग इन चीजों पर जो ज़ू चिसरा गवर नहीं करते हम लोगंद्ध की बात करता है मुद्दा क्या है सिच्छा मुद्दा क्या है रोजगार है मुद्दा क्या है महंगाई है मुद्दा क्या है बिहार की तरक्की है लोग आगे बढ़ें यह हम लोगों की बात होनी चाहिए चर्चा इस पर होनी चाहिए लेकिन आजकल देख रहें कि चर्चा भाईया ना महंग रत्य कर रहे हैं अभी तो यह चलेगा है अभी चल रहा है अजेंडा क्या भाजपा का अजेंडा हम लोग से क्या बोलते हैं हिंदू मुस्लिम मंदिर मजजित पाकिस्तान कश्मीर फिर वहीं आगे बिहार को ले करके एक बड़ी तयारी चल रही है कि इसी पर रखा जाए बीजेपी के कुछ शिर्ष नेता है थे नहीं आए एक दो यहीं ट्रेनिंग दे के गए हैं यहां जो बीजेपी शासित जो भी लोग हैं बीजेप इन लोगों को पता नहीं है कि कुछ भी लोग कर ले महागडबंधन जो है ठूटेने का सवाल ही पैदा नहीं होता है अब बता ही तरह तरह की बाते चलाई जा रही है मार्केट में तो हम लोग सब लोग जान रहे हैं कौन है कौन क्या है अरे भाए शीर्ष नेता कौन है ल कि जालू जी है नितीजी और हमा महागडबंदन जो इसके साथ है कि आन फुर्थ यह आनविर के साथ you को मता है की यह मुद्दा क्या होना चांदा है और इसे कितना भी लोगको फोड़ी बहुत मांसिक संतुष्टी मिल गई होगी कि भई चलो बड़ा बड़िया लाइन पकड़ाया है यही मोका है तो सब लोगों को पहचाना जाता है जानते हैं कुछ होने वाला नहीं है कि इतना भी लोग एड़ी अलगा करके भासन दे ब्यान के दे आप लोग सब लोग जान प बात सुन लो अभी डिस्कोर्स चला जाएगा इस पर हिंदू-मुसल्मान पर फिर आएगा डिस्कोर्स कुछ दिन बाद पता चलेगा कि इडी जो है फिर से आगे ते जश्वी के पास बड़ा संपत्ति है फिर से जाच होगी फिर केस होगा फिर मुकदमा होगा इस सब जा सब्सक्राइब कर लें साथ सब्सक्राइब करें धन्यवार झालेब करें से जाच होगा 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 है